Guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने vivo y20g के फ़ोन में इन Display Fingerprint Lock कैसे लगाएंगे। आप लोग अपने फ़ोन को लॉक करेंगे, अपने डिस्प्ले पर जो है अपना फिंगर टच करके आप अपने फ़ोन को ओपन कर सकते हैं। आपके अलावा कोई भी आपका फ़ोन ओपन नहीं कर सकता, जिसका फिंगर लगा रहेगा सिर्फ वही लोग ओपन कर पाएंगे। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना होगा। जैसे ही आप लोग प्ले स्टोर को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको सर्च करना है touch lock screen. Touch lock screen जैसे ही आप लोग यहाँ पे लिखेंगे तुरंत आप लोगों को ढेर सारे एप्लीकेशन मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आपको यही वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। यहाँ पे देख सकते हैं टच लॉक स्क्रीन के नाम से है ये एप्लीकेशन, इसको ही डाउनलोड करिएगा। ध्यान से आप लोग देख लीजिए, काफ़ी ज़्यादा अच्छा एप्लीकेशन है, काफ़ी लोग इसका यूज़ करते हैं। और फटाफट अपने फ़ोन में इसको डाउनलोड कीजिए और तुरंत इसको ओपन करिए। जैसे आप लोग अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को अपना इंटरनेट ऑफ कर लेना है ताकि ऐड आप लोगों को जो भी शो हो तो नहीं दिखाई देंगे। इसके बाद आप लोगों को अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे स्टार्ट का ऑप्शन मिलेगा, स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद आप लोगों को वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे परमिशन मांगता है तो अलाउ कर देंगे। आपके फ़ोन में जो भी ये परमिशन मांगता है इसको दे दीजिए। हो सकता है आपके फ़ोन में हमारे फ़ोन से ज़्यादा परमिशन मांगे, क्योंकि इसको मैं दूसरी बार यूज कर रहा हूँ, इसलिए शायद हो सकता है ऐसा। फिर इसके बाद जब वॉलपेपर के ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ से कोई भी एक वॉलपेपर आप लोगों को चूज कर लेना, जो भी आपको अच्छा वॉलपेपर लगता हो आप यहाँ से चूज कर लीजिए। इस वॉलपेपर पर जब आप क्लिक कर देते तब यहाँ से आप लोगों से कहता किस पोजीशन पे आप लोग लॉक लगाना चाहते हैं, वहाँ से जो है दो से चार बार आप लोगों को टैप करना होता है। यहाँ पे जैसे अगर आप चाहते हैं यहाँ पे जो कोई टच करके fingerprint को यहाँ पे आप अपना स्कैन कराना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको टच करना है। वन टू थ्री फोर, एक ही जगह चार बार आपको करना है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लोकेशन कुछ इस तरीके से यहाँ से। इसके बाद आप लोगों को नेक्स्ट करना है। कंफर्म करने के लिए कह रहा है तो हमें जो वहीं पर एक दो तीन चार, इसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। फाइनली जब आप नेक्स्ट कर देते हैं इसके बाद आपको पिन बनाने के लिए कहा जाता था, आप यहाँ से पिन बना लीजिए। अगर आप जो भूल जाते हैं पासवर्ड अपना तो इसको रिकवर कर सकते हैं आगे, तो यहाँ से पिन बना लेते हैं। इसके बाद कोई भी एक सिक्योरिटी क्वेश्चन अगर आपके फ़ोन में आता है सेलेक्ट करने के लिए यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद कुछ भी उसका आंसर टाइप कर दीजिए, सबमिट कर दीजिए। फाइनली पिन सेट हो जाती है। इसके बाद आपको कोई भी एक वॉलपेपर यहाँ से चूज कर लेना है, जो भी आपको अच्छा लगता हो। अगर आप सिंपल चाहते हैं सिंपल भी ले सकते हैं। इसके बाद इस पर क्लिक करके येस पर क्लिक कर देना है। अब फाइनली गाइस हमारे फ़ोन में Display Fingerprint Lock लग चुका है। अगर हम अपने फ़ोन को करते हैं लॉक और जैसे ही लॉक करेंगे तुरंत अगर इसको ओपन करना चाहेंगे तो इसको हम जैसे हमारे फ़ोन का जो कि ये लॉक है स्लाइड वाला, तो इसको जैसे हम स्लाइड करेंगे तुरंत ओ वाला आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आपको आपके फ़ोन में Display Fingerprint Lock लगाना है तो आपके फ़ोन में कोई भी लॉक नहीं लगा होना चाहिए, यह भी आप लोग ध्यान रखिएगा। इसके बाद जब ए ओपन आ जाता है तो यहाँ पे कोई भी कहीं भी टच करेगा तो ए ओपन नहीं होगा, देख सकते हैं कुछ इस तरीके से।
ओपन ही नहीं हो रहा है। जब मैं उसी जो स्थान पर दो बार लगातार टैप करूंगा तुरंत ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं मैं उसी स्थान पर डबल टैप करता हूँ, ये देख सकते हैं ओपन हो चुका है। इसी तरीके से आपको अपने फ़ोन में Display Fingerprint Lock लगाना है। तो गाइस उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।